सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल आइकान तो गेट आर लेटेस्ट वीडियोज हेलो दोस्तों आज आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब के चानल पर जिसका नाम एजुकरियर आज की इस वीडियो के अंदर में आपको बता हुआ डिफ्रेंशियल इक्वेशन के प्रब्लम किस तरीके से सॉल्व करना है तो डिफ्रेंशियल इक्वेशन जो एक्च्व इक्वेशन आताय dewden धाय है तुछ मेरा फंक्षन होता हूँ एक्सपॉनिंशल फंक्षन होता है यह अब इसमें यह जो इसका जर्म एक्पर्णाना के फॉर्मेट में उस्वा में एकवर सी प्लस इस तरीके से इसका final answer मुझे मालुम करना रहता है य के format में य एक्स के format में पिर यहाँ से अब मेरे को दो value मालुम करना है एक तो yc मुझे कहां से मिलेगा यह जो मेरी left hand side equation है यह मेरी left hand side equation से मुझे yc मिलेगा और right hand side की जो equation है उससे मुझे yp मिलेगा अब y से निकालने के लिए मैं इस equation का use करूंगा तो मैं यह equation as it is जैसी है उसी तरीके से यह equation मैं लिखता हूँ तो पहले मैं लिखता हूँ यह पूरी equation जैसी है वैसे लिखता हूँ 6 d square y by dx square plus 17 dy by dx plus 12 y और यहां पर मैं इक्वेट करूँ है is equal to 0 यह मेरी पहली condition इस तरीके से equation को मुझे नीचे उतारना है और फिर क्या करना है इसको इक्वेट करना है 0 उसके बाद मुझे क्या करना है d by dx को यह जो मेरी value d by dx square d by dx यहां पर इसको replace करना है तो यहां पर मैं replace करूँ मैं d by dx is equal to d मतलब d by dx मेरा क्या हो जाएगा d हो जाएगा उसके बाद d by dx square d square by dx यह मेरी value क्या हो जाएगी अब यहां पर जब मैंने common निकाल जाए sorry यहां पर मैंने नहीं दिखाया था यह common निकाल जाएगा उसके बाद यहां पर यह value को मैं कैसा replace करूँगा D square से फिर सेम अगर मेरी cube रहा यहां पर D x cube रहा तो यह value मेरी replace हो जाएगी D cube से इस तरीके से मैं value replace करूँगा तो यहां पर मेरा actual वी जब इस तरीके से value replace करूँगा 6 D square plus 17 D plus 12 is equal to 0 यह मेरी equation आ गई इस तरीके से मेरी equation आ जाएगी अब इस equation को मुझे D को replace करना है M से अब मैं D को replace करूँगा किस से M से D को मैं लिखूँगा M के format में तो मेरी equation हो जाएगी 6 M square plus 17 M plus 12 is equal to 0 इस तरीके से मेरी equation आ गई अब इस equation के बाद यह मेरी equation मैंने solve कर ली अब इसके बाद मुझे इसका factor निकालने के लिए इसका दो factor आएगा एक इसका factor आएगा आप calculator से निकाल सकते अगर नहीं आता निकालने आपको नहीं पता है तो मैं वो उसके description अपनी वीडियो के अंदर नीचे बताया हूँ तो एक यहां पर दो वैलिव आएगी मेरी एक वैलिव आ रही है माइनस 3 वाइटू और दूसरी वैलिव मेरी आ रही है माइनस 4 वाइट 3 यह दो वैलिव इसकी दोनों वैलिव आ रही है मैं आपको description के अंदर आप देख सकते हैं कैसे इसको यहां पर दो यहां पर दो यहां पर अगर यहां पर मेरा सपोद आई नहीं यह यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह पूरा नंबर आएगा माइनस 3 वाइटू यहां पर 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 यहां आप formula लिखता yp is equality मेरा क्या हो जागा ये value e raise to minus x और denominator में क्या value आएगी जो हमारी ये format पुरा करना थे जहां पर d के format में जो value थी मेरी ये value ये पूरी value उदर नीचे आजाएगी ये पूरी value नीचे आएगी 6 d square plus 17 d plus 12 ये इस तरीके से ये value आपको लिखना है जब भी ऐसा format है yp निकाले कि लिए आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर जो equality के बाद जो value है वो value उसके बाद d के format पर जो आपके पास value थी उस value का use करना है उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर अब यहां पर जो इसके पास यह x के पास x को छोड़के यहां पर जो number प्रेजेंट है वो number आपको यहां पर प्लेस करना है पॉर एक्जामपल सपोज मेरे पास यहां पर मैं बताता हूं आपको मेरे एक नंबर है e raise to minus 2x है तो मैं b की जगे पर प्लेस करूंगा मतलग यहां पर एक जो constant number है वो constant number को d से replace करूंगा तो यहां पर मेरा 1 है तो d मेरा replace होगा minus 1 से अब d की जगे में minus 1 में रखता हूं तो yp मेरा क्या हो जाएगा yp is equal to यह पूरी value उपर as it is और नीचे मेरी value हो जाएगी यह minus 1 प्लेस किया तो यह minus 1 यहां रखा तो क्या हो जाएगा minus 1 प्लेस स्क्वार 1 हो जाएगा फिर यहां पर माइनस 1 रखूंगा 17 इंट्व माइनस 1 माइनस 17 हो जाएगा और यह value plus 12 तो इसको जब मैं solve करूंगा तो मेरा answer 1 आएगा base में e raise to minus x देस में 1 यह मेरा yp निकल गया यह मेरा yc निकल गया अब इसका final solution जब आपको मालूब करना है तो final solution इसका क्या होगा जैसा कि मैंने problem में पिछले problem में बताया था और इसी example में मैं आपको बताया था yc plus yp तो yc की जो value है yc की value यहां पर प्लेस करने है और yp की जो आपकी विए value है यह value आपको यहां पर प्लेस करने है और इसका यह पूरा जंदर solution हो जाए तो next जो वीडियो मैं इसके बाद जो next वीडियो बता हूं इसी टाइप के आपको दोंगा तो दोस्तों देखते रहें वीडियो को और सबस्क्राइब करें शेर करें दो